अब बच्चों मैं आपको कैपैसीटर का छे लेक्चर दे जाका अज साथ में लेक्चर में मैं फिर से क्या है आर सी सार्किट की बात करें चलेंगे चार्जिंग एंड डिश्चार्जिंग चार्जिंग का पिछले लेक्चर में हाने मैं बताया था चार्जिंग ऑफ कैपैसीटर चार्ज तो आज फिर से उसी चीज को आगे बढ़ाते हुए है ना मैं बढ़ते चला हो RC circuit charging of capacitor का case तो पिछले lecture में हम लोग देखे बच्चो Q बाराबर Q0 1 e to the power minus T by RC Q0 1 e to the power minus T by tau लिखना सिखाए tau is time constant tau बाराबर RC time constant और Q0 को में लिखाया CE C is the capacitance of the capacitor and E is the applied EMF बैटरी जो लगाया है उसका EMF CE 1 minus e to the power minus T by tau tau RC और आई बाराबर मैं बताया I0 है ना e to the power minus T by tau चाहिए T by RC लिखाया था I0 e to the power minus T by tau यह formula हम दिखाए थे और इसमें दिखाए थे कि exponentially क्या होता ही increase करता ही इस तरह का graph में बताया थे तो इसको चेक कर लेंगे अपना फिर से revise करते रहेंगे सारी परहाई को यहां पर मैं बोला 0.63 टाइम्स टी बराबर क्या चीज़ पर tau tau बोले तो time constant टी बराबर infinity पर q बराबर q 0 infinite बहला case होगा तो कितना तो q 0 टी बराबर 0 पर charge क्या हो जाता है 0 हो जाता है मेरा बच्चा है यह टी बराबर tau लिखे हाना rc लिखे time constant और current में भी इसी तरह से देखाए exponentially time के साथ current क्या होता है decrease करता है maximum था i0 कहां पर तो इस तरह से बोला जाएगा टी बराबर 0 पर और टी बराबर infinity पर जाके current क्या चीज़ जीरो और उस case में बोला था capacitor का resistance क्या हो जाएगा infinite हो जाएगा और वह open circuit की तरह behave करेगा T और इसे में 0.37 of I0 बोले कितना पर T बराबर टॉपर यह पीछले लेक्षर की बात को repeat कर दिया मैं अब आज का topic जो हम लोगे बरहाने चले हैं उसमें क्या है ध्यान दोगे बच्चों वोल्टेज एक्रोस दा capacitor BC लिखे गई बच्चों RC circuit में वोल्टेज अक्रोस दा capacitor फिर भीची बराबर या वोल्टेज अट टाइम T की बात करने चले हम लोगे तो वीची बराबर क्या Q by C और Q का फार्वुला हम लोग दे चुके हैं हा न Q naught 1 e to the power minus T by RC और by क्या चिसी और Q बराबर हम लोग जानते हैं CE Q0 बराबर CE दिखाए थे शुवात में तो यहां पर हम लोग क्या लिख सकते हैं C लिखेंगे CC cancel हो जाएगा 1 e to the power minus T by RC E 1 e to the power minus T by T बोलेंगे बच्चों तो बोल्टेज का फार्मुला बोल्टेज अक्रोस दिखाएटर का फार्मुला मिल गया तीन special case बार बार हम लोग लिखेंगे at T बाराबर 0 at T बाराबर infinity and at T बाराबर क्या चिस्टो तो दिखाएटर का यहल equation है मेरा बच्चा उसी nature का E भी है इसका मत्तब voltage across the capacitor exponentially increase करेगा time के साथ जिस तरह का graph इसको follow किया है कि वलिया variable यहाँ क्या हो जाएगा voltage across the capacitor इस axis पर आरिया क्या बच्चा time तो इस तरह का ही graph आएगा और फिर क्या चीज़ तीन केस मैं बोल रहा हूं बच्चो तीन केस यहीं पर मैं बोलता हूं at T बराबर 0 something to the power 0 बराबर क्या चीज़ 1 हाँ न तो voltage क्या हो जाएगा BC बराबर क्या चीज 0 at T बराबर infinity यह T इंफिनिटी होगा तो यह क्या हो जाएगा बराबच्चा 0 हाँ न T के जगए infinity तो minus A तो नीचे जाएगा और यह पहले क्या हो जाएगा यहाँ पर यह सीधी सी बात कर लो E to the power minus infinity और उसको लिया जाएगा तो 1 by E का power infinity और वह E का power infinity बराबर 0 सारी E का power infinity बराबर infinity तो 1 by infinity बराबर 0 तो क्या हो जाएगा T बराबर infinity BC किसके बराबर applied EMF के बैटरी के EMF के बराबर यह conceptual बात होगा इसा हो नए infinite time पर बोला जाता है और at T बराबर tau बराबर मेरा बच्चा क्या चीज़ RC यहाँ पर T बराबर E का power minus 1 का value 0.368 पहले भी काई बार बोल चुक है तो यही क्या हो जाएगा BC बराबर मेरा बर अच्चा 0.63 into क्या चीज़ EMF का 63% हो जाए तो उसको time constant यहाँ पर भी हम लोग इस तरह से graph दिखा सकते हैं T बराबर क्या चीज़ tau बराबर RC यह कितना 0.63 of EMF और infinity पर जाकर क्या होगा मेरा बच्चा EMF के बराबर जो होता नहीं उससे थोड़ा कम ही ही हो रहेगा लेकिन ideal condition बाला infinity पर बाला बात करें तो यह आप voltage का देखा लिए है अभी जो आस्ट में इसी से आपको क्या है voltage across the capacity register में बता जा रहा across the register Vr Vr बराबर I into R V बराबर I R I था current का value at time T circuit से तो क्या होगा I का value तुम देख रहे हो कितना है वेरा बच्चा I 0 फिर R रहेगा ही R और E to the power minus T by R C T by top ही लिखा जा सकता है इसको हम लोग I 0 को है ना E by R या E to the power minus T by R C I 0 को क्या लिखोगे E by R कब जब T बराबर 0 T बराबर 0 पर क्या हो जाएगा है ना current जो होगा maximum होगा और वह किसके बराबर E by R उस case में capacitor ये दो बात पहले से लिखा रखे है T बराबर 0 और T बराबर infinity At T बराबर 0 पर capacitor क्या हो जाता है उसका resistance catch is 0 short circuited वाला case बोल देते हैं तब उस case में I 0 बराबर At T बराबर 0 R C circuit में जब बैटरी लगा रहे हो चार्जिंग के case में तो I 0 का value कितने का बराबर E by R पिछले lecture में इसाब को हम लोग कर चुके है तो यह क्या होगा मेरा बच्चा I 0 के जगे E by R लिखोगे तो E E to the power minus T by R C ठीक है तो यहाँ V R voltage इसके cross क्या देखे capacitor के cross increase किया मेरा बच्चा और इसमें exponentially क्या करेगा decrease करेगा voltage तो V R बराबर E to the power minus T by R C क्या धार graph जो हम लोग plot करेंगे exponentially क्या होगा decrease करेगा infinity पर जाकर voltage क्या हो जाएगा resistance के cross current 0 तो voltage across the capacitor will be 0 तो यह V R और यह time और इसमें क्या होगा इसमें भी तीन केस की बात कर लिए at T बाराबर 0 V R बाराबर E E to the power 0 बाराबर 1 हो जागा तो V R बाराबर E at T यह कंडिशन हो गया at T बाराबर infinity हा न E बाराबर sorry V R बाराबर क्या चीज़? 0 E to the power minus infinity को मैं बार बार बोल रहा हूं क्या चीज़? एक चड़ो E to the power minus infinity को 1 by E to the power infinity बोलेंगे और यह infinity इन फिनिटी का बहलू तो बार है 2.7 तो बोलते हैं क्या हो जाएका बरे बच्चा तो बोलते हैं क्या हो जाएक बिर बच्चा भी आर बराबर कितना तो 0.368 आफ केस का EMF का 0.3737 परसेंट बोलेंगे तो 0.37 आफ क्या चीज़ एप्लाइड EMF को बच्चों जब टी बराबर टौ बराबर RC बोलते हैं तो इस टाइम कॉंस्टेंट में बार बार बोलते जा रहा हूं एक चीज को रिपीट कर रहा हूं आपके मन में बैठ जाना चाहिए इन सारी चीज़े को तो यह थोड़ा mathematical concept है और graph सम्में बता रहा हूं पर exponential increase का exponential decrease का हर जगा kinematics चाहां जहां इस तरह का नेचर का equation सबाएगा उसका graph इसी तरह से हम लोग plot करेंगा तो यह था voltage across the catch is register अब चला energy stored in the capacitor at time t पहले at time t की बात करते हैं और तीन special case देखा देते हैं clear तो देखो भी आब इसको हम पहले मिठा लेते हैं तब बात करते आगे energy stored in the capacitor in the capacitor जो condition पहले पढ़ रहे हैं उसी में हम जोड़ते जा रहे है at time t यह यह है तो energy stored का formula u बाराबर q square by 2c at time t energy stored in the capacitor is this much capacitor का capacitance c है अचार्ज हम लोग देखें at time पर q लिये है अब h q बाराबर तुमको पता है चलिए पहले लिख दे हम q के जगह q0 और 1 e to the power minus t by rc और उसका whole square तो this square by 2c q0 के जगह हम लोग c into e लिखना सीखें तो क्या हो जाएगा मेरा बच्चा c square तो c से c कटेगा तो half c e square और 1 e to the power minus t by rc का क्या चीज़ whole square energy का formula मिल गया मेरा बच्चा q square by 2c से तो at time t यहां पर इस तरह square का term में है तो इसमें भी क्या है energy capacitor में क्या होगा बढ़ते जाएगा time के साथ charging के case हो तो यहां देखो फिर चला अभी जो बताने जारे वह रेट आफ इंक्रीज in rate of increase in energy stored in capacitor energy stored in capacitor per second कितना energy stored होगा particular time पर t time पर वो निकालने जा रहे है तो rate of increase in energy stored in capacitor की बात करेंगे बच्चा तो क्या है rate या power उसी को बोलेंगे power p c how much d u by dt अब मेरा बच्चा half c square या q j square by 2c क्या हो जाएगा बाहर आ जाएगा यह और इसका 1 का differentiation 0 और इसका हो जाएगा है नग दी बाई dt of one zero हो बच गया वो zero हो गया और यहां पर फिर क्या है एक बार मैं लिफ देता हूं डी बाई dt of one e to the power minus t by rc का क्या चीज होल a square इसको differentiate करेंगे बच्चों तो क्या होगा q 0 square by 2c है नग इसको तोर दे तो फिर लंबा होते चला जाएगा चालिया करते चले हम लोग one plus e to the power minus 2t by rc और minus 2 e to the power minus t by rc यह minus b का whole square में तोर दिया मेरा बच्चा अब वन का differentiation क्या होगा 0 अब कर लो गनीत है simple mathematics जिसको बोले हो by 2c वन का 0 और इसका differentiation क्या होगा मच्चा minus 2 by rc है नग और e to the power minus 2t by rc इसका differentiation यही तो यही और इंटो फिर किसका differentiation minus or 2 और फिर 1 by rc तो minus 1 by rc है e to the power minus t by rc मेरा बच्चा है यह होगा अब देखो कितना हता है यह तो इनग पावर बोले पावर अक्रोस दी capacitor at time t is how much q 0 a square by 2c और कमन में क्या आएगा मेरा बच्चा minus 2 by rc है यह minus 2 by rc और एंटो क्या e to the power minus 2t by rc और मेरा बच्चो e to the power minus t by rc मेरा बच्चों यहा देखलो e to the power minus t by rc को क्या बच्चेगा e to the power minus t by rc एक कमन लिए e to the power minus t और मेरा बच्चों और यहा पहले से minus था मेरा बच्चों तो e to the power minus t by rc इस तरह से निकाल लिए और इसको सिंपल फॉर्म में भी हम लोग क्या कर सकते हैं लिख सकते हैं अभी देख लिए हम बताते हैं उसको भी बताते हैं इसको भी बताते हैं तो यह क्यू एसक्वार इतना हो जाएगा और क्यू बाराबर हम तुमको सिखाए मेरा ब Q0 बाराबर C E तो C square E square लिखोगे तो C square C square cot जाएगा तो E square by r e to the power minus t by rc और 1 e to the power minus t by rc यह थोड़ा तोर के differentiation को हम बताए हम लोग को इस तरह से बात करनी हैं तो PC बाराबर और maximum power के case में क्या होगा इसका maximum power के case में इसका differences in time के respect में क्या चीज़ जीरो maximum और minimum के लिए स्वार्थ बताए जाए तो इस तरह की बात कर लिए पहले इतना देख लिए इसको हम थोड़ा दूसरे तरीके से हम बता देता है जोस्ट की इस formula को और असानी से कईसे लगा सकते हो तो बचों थोड़ा से देख लिए U बराबर Q square by 2C Q का value हम लोग रख दिये Q time के साथ क्या हो रहा है exponentially increase कर रहा है charging के case में तो energy stored भी exponentially क्या हो रहा है increase कर रहा है square के term में तो rate of increase of energy in capacitor बता रहा है तो उसको हम लोग क्या कर रहे है time के respect में differentiate कर दिये तो हम लोग को क्या निकल जाएगा rate of increase in energy stored in capacitor और वह इसी को हम लोग instantaneous power of the capacitor बोलेंगे तो power of capacitor at time t का formula निकाल दिये बच्चों तो यह इस तरह की बात देख लिए हम लोग सारा current एक तरह से revise कर रहे है current सब में इस तरह का formula पर है तो मैंने capacitor छोड़ कर पहले current बताने का कोशिस किया यसलिए कि आगे हम लोग capacitor को RC circuit को फड़ detail में जान ले तो अहीं कर रहे हैं अब इसमें तो लोग देखो PC बाराबर क्या देखें DU by DT फड़ा mathematics मेरा बच्चा आइज यू बाराबर क्या जाने QA square by 2C इसको हम लोग PC 1 by 2C बाहर और D by DT of QA square इसको क्या लिख सकते हैं 1 by 2C और 2Q into DQ by DT यह DQ by DT current 2 से 2 कट गया हाना Q by क्या चीज़ी C और current के जगा मेरा बच्चा I लिख दे instantaneous current अभी जोस्ट हम लोग निकाले हैं Q का formula था Q0 1E to the power minus T by RC by C लिख दिये और I के जगा लिखे थे I0 और I0 के जगा E by R लिखा था I into E to the power minus T by RC Q0 के जगा CE C into E CC कट गया E तो E square by R और E to the power minus T by RC 1E to the power minus T by RC मेरा बच्चा तो इस तरह से हम लोग क्या किये हाना power of the capacitor at time T का formula निकाले हैं यह हम अलग से थोड़ा थोड़ थोड़ के लिखा है और यहां पर इस तरह से हम लोग जादे इसको का दिवा मांग में रखेंगे mathematics रिवाइस कर लिए थोड़ा था basic mathematics तो यह पावर का बहुत दे दिया और आगे देख लो बच्चों maximum power और इस्टोड़ीन दी कैपेसीटर उसकेस में क्या होगा सो देखते हैं पहले इससे को हम लोग करें मिटा लेते हैं तक तो बच्चों maximum value निकाल में चैना किसका maximum value of PC power तो इसके maximum value के लिए क्या होगा dpc by dt बराबर क्या चैब 0 direct for maximum value of PC dpc by dt बराबर 0 अब बच्चों d by dt just PC का formula निकाले हाँ ना क्या था बच्चों e square by r e to the power minus t by rc 1 e to the power minus t by rc इस तरह का formula लाए थे clear और अब इसको differentiate करेंगे बराबर किसके equate करेंगे 0 तो क्या होगा e square by r बाहर आया अब इसको multiplied करके अलगला करके differentiate करें d by dt of e to the power minus t by rc अफिर minus d by dt of अंदर गया तो e to the power minus 2t by rc अब इसका बाहर जाया होगा तो e to the power minus t by rc रहेगा यही और इसका differentiation मेरा बच्चा तो माइनस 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 पालस हो जाएगा 2 by rc तो 2 by rc और e to the power minus 2t by rc इक्वल to what? 0 फिर से 1 by rc कॉमन लेके वो जिर्य नहीं होगा तो क्या बचेगा मेरा बच्चा 2 e to the power minus 2t by rc बराबर what? e to the power minus t by rc इसको 2 और इसको divide कर दें तो हमको divide करने के बाद बहुचेगा क्या है? नीचे minus 2t by rc तो उपर गया तो t by rc बचेगा और taking क्या चला? log, taking log, taking log on both sides यहां के बाद jost मैं यहां देखा था taking, पूरा mathematics है, basic mathematics जिसको differentiation integration है यहांने taking log on both sides यह lon 2 हो जाएगा मेरा बच्चा और यह t by rc बचेगा क्या? तो t बराबर क्या इतना rc long 2 के केस में मेरा बच्चा क्या होगा? इतना time पर power capacitor के cross क्या होगा? maximum, इतना कर लिए तो ठीक है, यह result आपको याद रहना चाहिए और इस t का value इसमें डालेंगे, आना power instantaneous power वाला में तो वो power maximum होगा तो in this case, maximum value of pc, maximum value of pc बराबर e square by 4r या मेरा बच्चा यह result आएगा, आपको maximum power का, e square by 4r तो output करेंगे, आप substitution करेंगे, t के जगा, हाना rc long 2, तभी तना e square by 4r, या maximum power का निकाल अब चला energy delivered by the cell, at time t, energy delivered by the cell जो energy delivered करेंगा, वह ही energy stored होगा और उसी से heat भी, उसी में से सारा ही stored नहीं होगा, कुछ heat energy में चला जाएगा, तो वह heat energy भी निकालते हैं थोड़ा, पहले energy delivered by this source, बतलब battery, थोड़ा साई, यहाँ रोक भी फिर इसको मिटा लेता है, तब आगे बढ़ते हैं बच्चों, energy delivered supplied by battery, at time t बाला बात, instantaneous बात कर रहे हैं हम लोग, तो क्या होगा, energy delivered by battery is equal to what, energy delivered by battery, at time t, how much time t पर charge q और बैटरी का emf क्या है, e, clear, और from negative to positive terminal क्या होता है, बोलिए, charge flow कर रहा है, या इस तरह से बात कर रहे थे कि current flow करेगा, तो वो चीज, q into e, battery क्या करेगा, energy delivered करेगा, तो q into e, और मेरा बच्चा, q के जगा क्या देखे, q naught, q naught e into e to the power minus t by rc, sorry, 1 e to the power minus t by rc, क्यों, तो चुकी, q बाराबर, q naught, हाना, 1 e to the power minus t by rc, या पाब डेलिवर्ड, बाइदी, क्या चीज, cell निकला, आई टाइम, क्या चीज, tea, आप देखो बच्चो, इसमें भी क्या है, तो energy delivered क्या है, exponentially क्या होते जा रहा है, जादे energy stored होगा, तो जादे energy क्या करेगा, cell battery क्या करेगा, तो इस तरह से energy delivered जो हो रहा है, so exponentially क्या कर रहा है, increase कर रहा है, और वही energy जो है, so किस में, capacitor में, stored होते जाएगा, बढ़ते जाएगा, और कुछ energy उसमें से क्या होगा, उसमें से का कुछ part, पहले तो energy के रूप में, फिर कुछ part heat energy के रूप में, तो यहाँ पर मैं जो देख from 0 to t, तो क्या लिखोगे चला, h बराबर, i square r dt लिखते हैं, dh, और उसको integrate करोगे 0 से कहां तक, t तक, और i का formula में बताया था, तुमको, i0 लिखा था, i बराबर, i0, e to the power minus t by rc, इस तरह से, i0 को हम लोग e by r लिखना सीखे थे, e to the power minus t by rc, तो यहाँ पर क्या लिखोगे, e square, r by r square, एक r है, तो r cancel हो गया था, e square by r, और किया बराबर, बच्चा, यह बाहर ले लिए, और e to the power minus 2t by c is rc, i into c is dt, from 0 to t, अब इसको integrate कर देना है मेरा बच्चा, clear, तो total heat produced निकलेगा, 0 से t time में, और total heat energy developed, total heat energy developed, heat energy developed, in case of fully charging of capacitor, fully charging of capacitor, ध्यान देना मेरा बच्चा, fully charging का मतलब t बराबर infinity, तो 0 से infinity तक क्या होगा, here, h total बराबर, i square r dt, और 0 से कहां तक, infinity तक, यही formula आएगा, e square by r, और मेरा बच्चा, e to the power minus 2t by rc dt, और from 0 to infinity, तो total heat produced क्या हो जाएगा, निकल जाएगा, clear, तो integrate भी कर सकते हैं आप, तो किसी एक को लेकर मैं क्या कर दू, integrate कर दू, यही पर कर देता हूँ, तो e square क्या चेज, by r, इसका integration करो बच्चा, तो क्या होगा, e to the power minus 2t by rc ही होगा, और by में क्या होगा, तो minus 2 by rc, clear, और कहां से कहां तक मेरा बच्चा, 0 से t तक, क्या होगा, e square by r, ध्यान देना थोड़ा, e square by r, t का value रखोगे, तो यही जाहेगा, और e minus 2 by rc, तो rc उपर गया, और क्या है, 2 नीचे, minus 2r by, इतना, minus e square by 2r into rc, r, कैंसल कर दोगे, तो देख लो क्या होगा, into, e to the power, मेरा बच्चा, ध्यान देना, थोड़ा साथ समय लग रहा है, t का value रखेंगे, तो e का power minus 2t by rc ही होगा, और उसके बाद क्या रखोगे, 0, t का value 0, upper limit minus lower, तो something to power 0, 1 हो जाएगा, तो e c को minus common ले ले, तो क्या निकल जाएगा हमारा, h produced, hit produced at time t बराबर, e square by, e square r by 2, e square c, तो half c e square लिखने का आदत है पहले से, तो half c e square, और यह 1 e to the power minus 2t by rc, यह t time per hit produced, clear, और total hit produced में क्या होगा मेरा बच्चा, 0 से infinity था, तो infinity जब रखोगे तो यह turn क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, तो total hit produced, total hit produced, in charging, complete charging of capacitor, तो h total बराबर, कितना मेरा बच्चा, इसी में infinity रखोगे, तो क्या हो जाएगा, half c e square हो जाएगा, मेरा बच्चा, total hit produced बराबर, half c e square, एक minute, e to the power square, इतना, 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 हीट produced, ठीक, बच्चा, जब, half c e square, पहले से भी इस तरह सा का result, सब हम लोग देखे हैं, capacitor one, simple case, तो देख लो बच्चो, अब इतना बात के बाद, हम लोग, अब क्या करने जा रहे हैं, discharging की बात करेंगे, discharging of capacitor, वही circuit में हम लोग 2-way key लगाए थे, अब 2-way key का connection, हटा के 1-way key के बीच में था, 1-way key के बीच में था, उसको के plug को हटा के 2-way key के बीच में इन्सौर्ट कर देंगे, मैं फिगर देखा जेता हूं फिर से, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अब discharging of capacitor की बात करने, discharging of capacitor, capacitor पहले fully charge है, T वेराबर 0 पर, और तो अब उसका हम लोग क्या कर रहे हैं, बैटरी हटा रहे हैं, तो resistance जुटा हुआ है, तो वो क्या करेगा, charge को क्या करेगा, छोड़ेगा, तो discharging of capacitor में, फिगर वही था, पहले C, register था मेरा बच्चा, इसका resistance R, पिछले बार इस तरह का figure में, यह चीज में छोड़ दिया था लगवाद, टू, और यहां क्या था, थिरी, और यह वन, इसी तरह का, चाहिए जो भी terminal हो, यही वन टू थिरी मान लेते हैं, यहां पहले battery जुरा हुआ था, वन और थिरी के बीच में, बैटरी बाला connection छोड़ा देंगे, यहां battery है मेरा बच्चा, दियान देना थोड़ा सा, वन और थिरी में connect था, इस तरह से, तो क्या हो रहा था, चार्जिंग का case था, अब पूरा condenser क्या हो चुका है, चार्ज हो जाए, इस पर Q0 चार्ज है, प्लस Q0 और यहां माइनस Q0, क्लिया है, उस case में condenser, इस से current क्या है, 0 है, अब क्या होगा, इसको हम battery का, इस plug को यह हटा के यहां से, और 1 और 2 के बीच में डाल दिये, ठीक है, अगर पिछले lecture में, मैं यहां 2 लिखा था, तो यहां 3 हो जाएगा, वो आप देख लेंगे, तो मेरे को में मौरी में अभी है नहीं, लेकिन चलिए, पिछले lecture में की बात थी हुआ, तो यह terminal 1 और 2 के बीच में आप दाड लिए, जिसमें battery नहीं है, तो आप discharge होना सुरू होगा, तो यहां पर क्या होगा, जिस चार्ज इस पर कर्ण reduce होगा, घटता चलेगा, फुल लिचार्ज था, तो किसी time T पर charge क्यों होगया, और उसमें current क्या होगया, चार्ज इस तरह से आएगा, और current इस तरह से क्या होगा, उस time में, जब बैटरी से हटा कर इसमें जोरा है और T समय के बाद, तो T समय के बाद बहला केस क्या होगा, यह था AT T बराबर 0, अब इसी सरकिट में मेरा बच्चा, यह resistance है, यह बैटरी पर क्या, इस पर चार्ज क्या हो, यह Q, और यहां क्या चीज, माइनस Q, यह Q 0 से घट के Q हुआ है तो चार्ज इस तरह से, प्लस चार्ज, यहां 2 और टार्मिनल 3 था, यहां बैटरी बाला था, इसको छोर भी सकते हो अब, यह 3 और यह 1, इसके बीच में जोड़े हुए हो, तो AT TIME T यह हो गया, और क्वारेंट इसमें क्या है, आई, और आई बराबर क्या है यहां पर, आई तो T time पर क्वारेंट कितना फ्लो कर रहा है सर्किट में, आई क्वारेंट मांगें, तो यह, आई बराबर माइनस DQ by DT, अब देखो बच्चों, यहां पर क्या की है, इनीशियली क्या है, इनीशियली, connection from क्या चेला, 1 and 3 is removed, plug, plug is removed from 1 and 3, वो देखना है, अपना भासा पहले जैसे था, उस तरह से लिखना है, 1, 2 रहेगा, तो 1, 2 से अटाएंगे, यहां 1, 3 से बैटरी बाला को हटा दिये, के यह plug को हटा दिये, and inserted between 1 and 2, जो भी टर्मिनल है, इसके बीच में जोरती है, अब डिस्चार्जिंग होगा, कैपसीटर का, चार्ज घटना शुरू करेगा, तो at time T क्या मान लिए, चार्ज अक्रॉस दी क्या है, क्यों, current in the circuit is what, तो at time T from KVL, from KVL, क्रिचप्स भोल्टेज लोग, उस लूप के लिए मेरा बच्चा, के लिए, इधर से इधर ले चले, है न इधर, यहां इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, इसे करके देखा देखा, क्या होगा बच्चो, प्लस से माइनस है, तो माइनस Q by C, अब पॉलस क्या चीज, IR, इपॉलस IR क्या हो, तो current इधर से इधर आ रहा है, इसके लिए यह high potential, तो circuit लूप का डिरेक्शन इसे ले रहे हो, तो low से high ले रहे हो, इसलिए हम लोग उसको प्लस IR, और कोई बैटरी न हैगा मेरा बच्चा, माइनस DQ by DT में देवता है, तो क्या लिखोगे, R into DQ by DT, minus 7 के साथ, क्या बचा, DQ by, अब फिर से mathematics, है न, DQ by Q, कितना, minus 1 by RC into, क्या चीज, DT, अब इस equation को integrate करेंगे, 0 से T तक, T time पर निकालेंगे, और तो अब infinity की बात करेंगे, time constant की बात करेंगे, तो integrating, यह 1 कर दें, और कहीं कुछ नहीं चलिए, ठेक है, integrating, equation 1, bitumen limit, at T बढ़ाबर 0, Q बढ़ाबर क्या बच्चो, Q 0 maximum charge है, and at T बाराबर T, Q बाराबर Q, charge, तो यहाँ Q 0 से Q तक, और यहाँ 0 से T तक, तो अभी इसको देख लो भई, थोड़ा सा पहले, और तो अभी इसका mathematics करते हैं, थोड़ा आगे, equation 1 को फिर से, फिर से मतलाब पहले case में भी integration के ही बाती आँए, तो DQ by Q, integration, charge का value, initially क्या था Q 0, बाद में T time पर T, और यहाँ बच्चो, minus 1 by RC, और DT का integration 0 से T तक, DQ by Q का integration log, ln Q लिखा जा सकता है, log base में E, कहां से कहां तक, Q 0 से Q तक, और minus 1 by RC, और DT का integration T, कहां से कहां, 0 से T, lower limit 0, upper limit T, क्या होगा में बच्चा, ln Q minus ln catches, log Q 0 बोलो, और minus 1 by RC, और T minus 0, क्या होगा, log A minus log B बराबर परहे हो, log A by B, तो यहां क्या होगा, ln Q by catches Q 0, और minus T by RC, यह 0 हो जाएगा, minus T by RC बचेगा, taking nT log, तो यहां से log हटा, यहां exponential के power में यह आ जाएगा, तो Q by Q 0 बराबर, e to the power minus T by RC, इसलिए Q बराबर, Q 0, e to the power minus T by RC, charge exponentially time के साथ घटेगा, charging के case में देखे थे, current इस तरह decrease कर रहा थे, clear, और वहां charge बरता था, यहां यहां देख रहे हैं, Q बराबर, Q 0, e to the power minus T by RC, तो देख लो भाई, यहां result क्या दिखाता है, this result shows that, this result shows that, discharging of capacitor takes place exponentially, with respect to time, time के साथ exponentially decrease करेगा, graph बनाओगे बच्चा, शुरुआत में charge maximum था, T बराबर 0 पर धीरे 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 इंफिनिटी पर जाकर क्या होगा, exponentially क्या होगा, decrease करेगा, और इसमें भी T बराबर RC रखे, E पाबर माइनस 1 होगा, तो for T बराबर क्या चीज, पहले तीन केस की बात कर लो बच्चो, for T बराबर 0, Q बराबर Q 0, for T बराबर infinity, Q बराबर 0, पूरा fully discharge होगा infinity पर, तो energy stored रहेगा charge, stored रहेगा capacitor में, और discharge होगा तो बहुत समय के बाद जाके, होगा discharge होगा पूरा, तो यह क्या हो गया, for T बराबर RC, बराबर टॉ लिखे थे, time constant, यहाँ पर क्या होगा बच्चो, तो Q बराबर, Q 0, E का पाबर माइनस 1, E का पाबर माइनस 1, 0.368, उसी को अप्रोक्सिमेट 0.37, of catch is Q 0, यह T, RC बराबर टॉ पर मेरा बच्चा, इतनी बाद जाने, यहाँ पर इस ग्राप में देख लो बच्चा, T बराबर RC बराबर catch is tau, और यह 0.37 of catch is Q 0, तो जितने time interval में, discharging के case में, fully charged capacitor का charge, कितना हो जाए घटके, 0.37 times of maximum charge, that time interval is also known as time constant, capacitive time constant मेरा बच्चा, तो यहाँ इस तरह की दो लाइन बात बना दोगे, तो लिफ दोगे खुद भी, तो चलिए इतना बात कर लेते हैं, आगे मैं बरता हूँ फ़र से, current निकालने चले, at time t पर, चार्ज देखें कि exponentially time के साथ क्या हो रहा है, discharge हो रहा है, fully charged capacitor से, ठेक है, तो अब current की बात करने चले हैं, as here, i बराबर what? minus dq by dt, minus का कारण बताए कि charge देखें के साथ घटेगा, और यहाँ पर, तो यह minus dq by dt, और वही rate of flow of charge is catches, correct, तो क्या होगा मेरा बच्चा, इसलिए i बराबर, d by dt, minus है, और q के जगा, q0 e to the power minus t by rc, q0 बहर, और इसका differentiation क्या होगा बच्चो, minus 1 by rc, और e to the power minus t by rc, minus minus gone, q0 by rc, e to the power minus t by rc, यह i0 लिखा जा सकता है, t बहर, यहाँ देखलो बहरी क्या होगा, q0 के जगा क्या लिखोगे, q0 बराबर c, e लिखाया गया है, तो cc कॉट गया, तो क्या हो जाएगा, e के फॉर में आ जाएगा, तो यहीं, इसको यहीं रहने दे, i बराबर q0 by rc, e to the power minus t by rc, पिछले अधार को लेंगे, तो क्या होगा, c e के बराबर q0, है ना, तो यहां पर i बराबर, as q0 बराबर c, initially जा बैटरी लगा हुआ था, फुली चार्ज था, तो q0 बराबर क्या चिए, c, तो क्या होगा, i बराबर, नहां c रखोगे, तो rc, cc कट गया, e by r, e to the power minus t by rc, फिर इसमें भी क्या, for t बराबर 0, something to the power 0 बराबर क्या चिए, 1, तो i बराबर कितना, e by r, q0 by rc, चलिए, for t बराबर infinity, हाँ बराबर कितना, 0, and for t बराबर क्या, बोलो गया चिए, rc, कितना हो जाएगा, i बराबर, e by r, e का पाबर minus 1, हाँ ना, rc कितना, और e का पाबर minus 1, कितना बर लिखे लिए हो बच्चो, e by r, और e inverse 0.368, और 0.37 approximate, e by r, यह result भी दिखाता है, कि current time के साथ, exponentially क्या होड़ा है, decrease कर रहा है, इस तरह का graph, i, यह t, यह जहां infinity पर बाला बाद, तो i0 लिफ्ट देंगे, maximum, और, कितना, 0.37 of i0, 0.37 of e by r, यह t बाला बर कितना, पर top बाला बर r, यह एक ही तरह का figure, यह सब सब मिलता जा रहा है, देखते जा रहा है, तो exponentially current के साथ, आथ ही time के साथ current घटता है, exponentially time के साथ charge घटता है, किस case में मेरा बच्चा, capacitor के case में, तो इस तरह की चर्चा को देखते चले, आगे आगे इसी तरह का subter, voltage across the capacitor, voltage across the resistor at time T, heat produced at time T, energy, इस तरह सब की बात करते चलेंगे, मेरा बच्चों, देखते चलेंगे, बच्चों, voltage across the capacitor, at time T की बात करने चलेंगे, तो क्या होगा चले, VC बराबर, at time T, voltage across the capacitor at time T, VC बराबर, how much Q by C, और Q का formula देखे हो, Q 0 e to the power minus T by R C, at time T charge on the capacitor is what Q, Q 0 e to the power minus T by R C, और Q 0 बराबर C e देखे हुए हैं, तो क्या लिख सकते हो बच्चों, C से C गॉन हो जागा, चाहिए Q 0 by C बराबर E, e to the power minus T by R C, तो यह formula मिला, EV, तो voltage across the capacitor भी क्या हो रहा है, पहले condenser fully charge 30 बराबर जूरी अपर था, उस समय सबसे जादे इनरजी इस तोड़ता, और exponential energy भी क्या होगा, decrease करेगा मेरा बच्च, अल्ड़ पोटेंचिल decrease करेगा, potential across the capacitor, फिर at T बराबर क्याचिज 0, VC बराबर E, समय बैटरी instant पर क्या था लगा हुआ था, तब बैटरी connection हटा है, at T बराबर क्या, infinity, VC बराबर क्याचिज 0, voltage across the capacitor becomes 0, at T बराबर RC बराबर tau, time constant पर, तो क्या होगा VC बराबर, E का पावर minus 1 तो वह ही 0.37 approximate, 0.368 को लिखते हैं बराबर, तो E के बराबर, तो time constant का परिवासा यहां से भी लिख सकते हो, तो चले आगे, तो इसका graph भी इसी तरह से, या time, और या voltage across the capacitor, और T बराबर 0 पर EMF of the battery के बराबर, तो यह तरह से graph दिखाया जाएगा, exponentially decrease का time के साथ, और T बराबर, RC बराबर tau के case में, 0.37 of E, तो यहां किसका voltage across the capacitor, और time के बीच में मेरा बच्चा, तो इतनी बात समझ गया है सारे बच्चे, अब इसी तरह voltage across the catch is register, voltage across the register की बात करें, voltage across the capacitor हो गया, जास्ट मिटार मिलते हैं फ्यड़ों, तो इसको देख लो बच्चो फिर से, इसी में देखा देते हैं, voltage across the capacitor, तो voltage across the register, इसी अधार के, voltage across the register, यह हो गया, अब voltage across the register को भी आर लिखेंगे, I time T, भी बराबर IR लिखे हो बच्चो, I का formula निकाले हैं पन लो, कितना, E by R, E to the power minus T by RC, into R, क्या होगा, E, E to the power minus T by RC, just same चीज आ रहा है, voltage के लिए भी, तो यही तीनों बात, यहाँ पर भी लागू होगा, उसी तरह का graph वहाँ भी होगा, VC के जगा, VR लिख दोगे, तो मेरा बच्चा, फेड़ से, हाना, वो किया हुआ है, VC को हटा के, VR लिखा जा सकता है, VR, यह ती और यह तुमारा यह में फोगया, इंफिनी ती बराबर जीरो पर, और ती बराबर तौ बराबर राबर रसी, यह 0.37 अफ एप्ला इडिया में पहले जो बैटरी लगा हुआ था, उसके इतने के बराबर हो जाएगा, यह वोल्टेज अक्रॉस दी रिजिस्टर में बता दिया बच्चा, वोल्टेज अक्रॉस दी कैपेसीटर समझ गया है, अभी इनर्जी स्टोर इन दी कैपेसीटर की बात करें, तो जास्ट इसी जगा जगा स्पेस है मेरा बच्चा, तो चाहे अलग से पॉइंट दे दो, इनर्जी स्टोर इन दी कैपेसीटर, at ताइम टी, यू बाराबर, क्यू स्क्वाइर बाई क्या चीज, तो सी, और क्यू के जगा मेरा बच्चा कितना, क्यू जिरो, इटू दी पावर, माइनस ती बाई आर सी, तो स्क्वाइर करेंगे तो क्या होगा, q0 square यहाँ पर minus 2t अब आई कितना 2c यहीं से बच्चो q0 बराबर ce लिखना सीखे थे q0 बराबर ce तो क्या हो जाएगा cxc से c कटेगा तो half ce square e to the power minus 2t by क्या चीज rc यह energy का formula मिल गया वे रबच्चा e to the power minus 2t by rc तो इस तरह की बात करेंगा और तो अब rate of loss of energy by the capacitor की बात करेंगे तो minus du by dt निकालेंगे power होगा, वो power होगा at time t of the capacitor पहले इतनी बात समझ रहे हैं सारे बच्चो आप देखते चलो आगे बढ़ते हैं चले आएफ़ अब क्या rate of decrease चार्जिंग के केस में देखे थे rate of increase of energy यहाँ पर rate of decrease of energy stored in capacitor ती टाइम पर कितना energy क्या करेगा decrease होता है किसके द्वारा capacitor पीसी बाराबर minus du by dt decrease की बात कर रहे है time के साथ energy stored in the capacitor क्या हो रहा है reduce कर रहा तो PC बाराबर minus as u बाराबर अभी just क्या देखे q square by 2c clear क्या होगा मेरा बच्चा PC equal to what 1 by 2c बाहर आएगा minus sign रहेगा d by dt of q square बोले 1 by 2c minus or q square का differentiation 2q dq by dt इसको क्या 2 to 0 q by c minus dq by dt और minus dq by dt को current लिखे है और q charge है t time पर का दोनों का value पुट कर दे तो instantaneous power time t निकॉल जाएगा मेरा बच्चा rate of decrease of energy को ही हम लोग power बोल देगा तो p c बाराबर क्या होगा q 0 e to the power minus t by rc by c और minus dq by dt जो current लिखते थे उसको हम लोग लिखे थे i 0 या i 0 और e by r के term में भी लाए थे लेकर चलिए i 0 e to the power minus t by rc q 0 i 0 by c और e to the power minus 2t by rc जोनों को multiplied करने पर अब यहाँ पर बच्चो q 0 को हम लोग क्या लिखते हैं? c e और i 0 को e by r हाँ न? और कितना? c into e to the power minus 2t by rc c से c कट गया तो e square by r e to the power minus 2t by rc यह power निकल गया यानि क्या rate of decrease of energy stored in the catch is capacitor यह इस तरह की बात को हम लग देख लिए हानि सारे में exponentially क्या हो रहा है घट रहा है टाइम के साथ energy stored in the capacity time अब यहाँ पर बच्चो heat produced हीट प्रोडूश्ट हीट डिवलप्ट इन टाइम थी जीरो से टी टाइम तक में तो कई से निखालोगी बच्चो तो हीट प्रोडूश्ट निकालना रहेगा तो जीरो से इंफिनिटी के बीच में टाइम का वैलू स्टार्टिंग से लेके इन इंफिनिटी था एच बाराबर आई स्कॉाइर आइ स्कॉरइर रडी टी जीरो से टी तक आई का फॉर्मूला जोस्तलिके हो ई बाई आर तो ई स्कॉरइर ऑन इंटु ए टाइटेवागी पावर by r e to the power minus 2t by rc into dt एक ही तरह का integration बार बार आ रहा है e square by r और इसका integration क्या होगा बच्चो e to the power minus 2t by rc तो होना ही होना है और इसके division में क्या होगा minus 2 by क्या चीज़ rc 2 by rc और कहां से कहां तक मेरे बच्चा 0 से कहां तक t तक इसको बाहर ले ले rc by 2 हो जाएगा तो बचेगा क्या चीज़ half c e square minus sign और इसका value upper limit minus lower limit करोगे e to the power minus 2t by rc और minus क्या चीज़ 1 e का power 0 तो minus 1 यहां से minus common लेके polish कर दे तो क्या हो जाएगा hit produced बराबर half c e square 1 e to the power minus 2t by rc यह minus minus polish हो गया तो यह amount of hit produced निकला कितने देर में बच्चो 0 से t time में और total hit produced तो इसी को हम लोग क्या करेंगे 0 से infinity तक integrate करेंगे करके देख लेते हैं पहले फिर तो इसको हम पहले क्या कर ले मिटा लेते हैं रखको बच्चो h बाराबर इसी formula से बच्चो जो हम लोग hit produced निकाले हैं इसी में केबलिया लिखना है और 0 से infinity टक करेंगे 0 बार t बराबर 0 पर condenser fully charged था capacitor fully charged था और infinity पर जाकर completely discharge हो जागे तो वो क्या है total hit developed during complete discharging of fully charged capacitor h बाराबर h total कर दे i square r dt 0 से infinity तक value put कर दे सब i के जगए e by r into e to the power minus t by rc तो e square by r square i into r और बच गया अंदर में क्या बराबच्चा e to the power minus 2t by rc into to catch to catch is dt from 0 to infinity e square by r or iska integration क्या होगा बच्चो e to the power minus 2t by rc by minus 2t by क्या जाएगा जाएगा rc from 0 to infinity बच्चो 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 c e square r से r क्या होगा c उपर चला to minus half c e square infinity to infinity to e to the power minus infinity to e to the power minus infinity and 0 minus 1 कितना to half c e square to e to total produced क्या होगा half c e square तो यह हम बार बार आपको charging और discharging की बात में बहुत सारा points में बताने का कोशिस किया clear है मरे बच्चो अब इससे related हम दो-चार सवाल जिसमें फिर से वही integration और simple concept की बात करेंगे है न तो अब यह charging और discharging का क्यास था बच्चो charging of capacitor RC circuit के नम से जाना जाएगा discharging of capacitor तो यह condition जान गए अब इससे related 2-3 सवाल में बता देता हूं तो आज का lecture हम यहीं पर रोकेंगे और अगला lecture सब अब क्या होगा capacitor अब dielectric की बात करेंगे पहले ठीक है और तब उसमें फिर से हम लोग क्या करेंगे डाइलेक्ट्रिक चेंज करके capacity कैसे बढ़ता है और किस किस factor पर capacitance कैसे कैसे डाइलेक्ट्रिक के इंसर्ट करने से या डाइलेक्ट्रिक को रिमूब करने से क्या capacity पर डिफेंड करेंगे तो अगला प्रिच एस इस धिग्लोजट एग्टी बराभर जीडोश फाइंड चार्ज ओन दीप्लेट्स अफ अंचांज कैप कैपिसीटर आइज फंक्शन ऑफ टाइंटी के टर्म स्माल टे के टर्म चार्ज निकालना है इस प्लेट पर देखो एक कंदेंशर है जो चार्ज जिस पर पर चार्ज क्या है? क्यों दिया हुआ है? और उसके साथ ऐक Uncharge Capacitor C Capacitor ही जुडा हुआ है? Switch है और Register है, जिसका resistance R है मेरा बच्चा Active बडाबर 0 पर कहता है Switch is Closed पहले, तो Switch क्या है? Open है जिस समय इस पर क्यों चार्ज है? या Uncharged है अब क्या है switch को क्या कर दिया गया close कर दिया गया इस switch को close कर दिया जो उड़ दिया गया अब यहां पर वच्छो ऑबच्र कैपसीटर पहले से charge कैपसीटर और यहां पर क्या चीश pumped resistance की बात किये है अब यह charge पहले से क्या होगा T greater than zero के question है ना यहां T बराबर 0 पर तो Q चार्ज था, अब बाद में यह चार्ज Q से घट गया, Q माइनस Q, माइनस E प्लस इस प्लेट पर, यह Q चार्ज जो गया है सो इस पर, तो यह पर यहां क्या चीज, प्लस Q और यह माइनस, और वो जो चार्ज इस से भैरी कर रहा है, तो वहां क्या तो current का direction यह देखा दिए, clear? अब यह T greater than जीलो पर, मतलब T time पर हम बात करने चले हैं, तो from KVL, problem में यही Q का value क्या करना है, निकालना है, तो क्या है from KVL, इस लूप में बात करो मेरा बच्चा, इस तरह का loop ले, इस तरह direction बता रहे हैं, तो यह इसकी capacity क्या है, C है पॉलस से क्या चीज़? माइनस की ओर ले रहे हैं, तो हाई से लोग तो निगेटिव, तो माइनस Q माइनस Q by क्या चीज़? C, या इसके cross potential is, अब यहाँ पर current धर जा रहा है, हाई से लोग, और यहाँ पर हमको लेना है यह direction तो लोग से है, तो पॉलस क्या चला? IR, या I है T पर current circuit से होकर या resistance, और फिर क्या बच्चो? इधर बरते गए, बरते गए, यहाँ पर क्या है? माइनस से plus, और क्यतना तो Q by C, तो पॉलस Q by C हो जाएगा, एक क्वल टू क्या चीज़? 0, clear? अब देखो बच्चो, क्या लिख सकते हो इसको? minus Q by C, और पॉलस Q, और पॉलस Q तो एक तरह से 2Q minus Q by C equal to what? minus IR, clear? अब I क्या है बच्चो? तो DQ by DT, I बराबर DQ by DT, तो यहाँ पर put करें हम लोग as here, I बराबर DQ by DT, तो चार्ज DQ by DT के, तो यहाँ पर हम लोग इसके फॉर्म में ली आए, therefore, 2Q minus Q by C equal to what? minus R into DQ by DT, इसको देखलो भाई, DQ by 2Q minus Q equal to how much? minus 1 by RC into DT, इस फॉर्म में आगया अब इसको इंटेग्रेट कर देना है, 0 से T तक, तो Q का value निकल जाएगा मेरा बच्चा, है ना? तो T time पर plate पर का charge निकालना है, uncharged capacitor पर, तो यह मूल formula मिल गया हम लोग को, अब इसको आगे देखें बच्चो, यहाँ पर, उससे आगे यहाँ ले लेते हैं बच्चो, जोड़ाए ध्यान दोगे सार बच्चा, तो क्या हो जाएगा चला, integrating, equation 1, equation 1, bitumen, limit, at T बाराबर 0, Q बाराबर 0, इस पर charge 0, and at T बाराबर T, Q बाराबर Q, तो integrate करना है बच्चो, देख लो, DQ by 2Q minus Q, 0 से Q तक, और मेरा बच्चा क्या है, minus 1 by RC, और integration DT, 0 से कहां तक मेरा बच्चा, T तक, क्या हो जाएगा, इसका integration, log E, ln बोले, कितना Q, sorry, 2Q minus Q, हाना, और कहां से कहां तक बच्चो, 0 से Q तक, minus 1 by RC, DT का integration T, और 0 से कहां तक T तक, साड़ा बच्चा, अब इसको पहले मिटाल लेते हैं हम लोग, हाना, इस फिगर को यहां जगा बना लेते हैं, और इसको integrate कर देते हैं, अब इंटेग्रेट कर दी हैं, लिमिट का value रख कर निकाल लेते हैं, तो देखो बच्चो, क्या किये स्वा, थोड़ा सा इसको एक बार देख लो, integration को अलग से, इस तरह से bracket में हम करते हैं का process करते हैं, क्या है DQ by 2Q minus Q, जो mathematics वाले बच्चे हमारे रहते हैं, वो practice किया रहते हैं, उसको फटा लिख देगा, है न, तो क्या हो जाएगा चला, इसको integrate करना है, 0 से Q ता, लिट, इसके लिए 2Q minus Q को हम लोग Z मान लो, तो 2DQ बराबर DZ, तो DQ बराबर DZ by 2 होगा मेरा बच्चा, तो इसका integration के जगा, अब जो लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, इसका value कुछ होगा मान लो, है न, X मान ले, तो X बराबर क्या होने का है, चला, DZ, DQ के जगा, DZ by 2, by Z, 1 by 2 बाहर, X बराबर लिख सकते हैं, कहां से कहां तक, 0 से Q तक, कितना होगा, यह, DZ by Z का integration, long Z होगा, तो log Z, log E में लिख दे, और Z, 1 by 2, 0 से Q, Z को अभी Q के term में लादेंगे, फिर value put करना है, यहां पर वही करना है, तो क्या होगा, चला, 1 by 2, और log E, और Z के जगा, हम लोग 2Q माइनस Q, है न, ठीक है, और 0 से Q तक, यह करना था, यह value आएगा, तो हम लोग को यहां पर क्या हुआ, थोड़ा सा mistake हुआ, यहां पर 1 by 2 रहना है, यह लगसे मैं करके देखा दिया, 1 by 2 भी आएगा, ठीक है, तो इसको कर ले, अब value put कर देना है, कितना होगा मेरा बच्चा, इसका RHS में क्या हो गया, T by RC, और 2 इधर से ले जाओ, तो minus 2T, minus 2T by RC, और इधर LHS में क्या होगा, log E, यह लॉन लिखा जाए, कितना Q, तो 2Q minus Q, और minus Q, Q के जगा 0 लिखना है बच्चों, तो minus Q बचेगा, clear, अब इसको क्या लिखोगा, log A minus log B को log A by B, तो log E 2Q minus Q by capital Q, बढ़ाबर कितना, minus 2T by RC, complete mathematical concept है बच्चों, और लास्ट वही, दो कंडिशन तो पहले से पहले, जो बार-बार मैं बोलता हूँ, T बढ़ाबर 0 और T बढ़ाबर infinity, और at time T, ठेक है, और यहाँ पर एक special time constant की बात आई है, लेकिन यहाँ पर अलग से problem में आए है, एक charge capacitor था, uncharge capacitor था, पहले बैटरी connection रहाटा हुआ था, और उसके बाद connection connect, मतलब switch क्लोज कर दिया हो, तब charge निकालना है, इस पर charge घटेगा, और इस पर charge T time, पर T के term में Q निकालने जा रहे हैं, देखो बच्चो, क्या हो यहाँ minus Q है, तो क्या होगा, log E nT log लिया जाए, taking nT log, क्या होगा, 2Q minus Q by minus Q, clear, equal to what, E to the power minus 2T by RC, 2Q minus Q, minus Q, E to the power minus 2T by RC, 2Q by R, Q इधर लिया आओ, और common लिया तो, 1 minus E to the power minus 2T by RC, इस लिए Q by R, क्या निकालका राया, Q by 2, 1 E to the power minus 2T by RC, आपको खुद करना है, बार बार इसी तरह का derivation सब हम लोगे, सवालों में भी इस तरह RC circuit, ठीक है, तो यह charge का value निकल गया, इस capacitor के uncharged capacitor के plate पर, at time T, तो यह problem का demand यही था मेरे बच्चा, तो हम लोग क्यों निकाल लिए, clear, तो इस तरह से हम लोग RC circuit से related problem, अभी एक दो problem है, और में देखा देता है, हाना, चला, बच्चो इस figure में, इन दे गीवन figure, switch AC is closed, आप T बाराबर 0, पहले condenser क्या है, fully charged है, register लगा हुआ है, यहाँ battery लगा दिये हुए है, EMFE है, और switch open है, अब switch को क्या कर दिया गया, close कर दिया गया, अब switch को close है, यहाँ दे रहा है, Q less than catch is C, यहाँ पर क्या होगा, यह charge क्या करेगा, supply करेगा इसको, और कितना, यह charge, देख लो, अब circuit close करने के बाद क्या होगा, यह T बराबर zero पर था, अब यहाँ capacitor, register, और फिर battery है, और यहाँ पर switch को क्या किया गया, close कर दिया गया, और at time T बात करे, at time T, इसका EMFE, और इस पर charge, बदल कर क्या होगा, बदल कर बोला, तो charge बढ़ेगा, तो कितना होगा, किसी time T पर charge कितना Q, इसी Q का भैलू क्या करना है, find charge on the plates of the capacitor, clear, तो क्या निकल जाएगा, बच्च के देखो, यह capacity, और यह resistance, यहाँ से positive charge, इधर तो current, इस direction में जाएगा, अब, at time T, from KVL, इधर से बढ़े, क्या होगा बच्च के, प्लस से माइनस, प्लस से माइनस, हाई से लो, निगेटिव, तो माइनस Q by C, इसी concept को लेकर, हम लग सुरू से बढ़े जारे, किर चाप सलाओ, current में भी और अभी भी, और क्यातना, या भी, इधर current जा रहा है, तो क्या होगा, high से low बच्च, तो माइनस IR, और इधर बढ़े चले जाए, तो ENF, या low से high, निगेटिव से positive, तो plus E बाराबर, क्या चला मेरा जीरवा, कितना होगा मेरा बच्चा, यहां, QYC, पॉलास क्या चीज़, IR, इक्वल टू क्या चला, E, या इधर लिआए, माइनस माइनस माइनस, कैंसिल हो जाएगा, तो कितना बच्चेगा, QYC, I के जगा मेरा बच्चा, DQY, DT, इंटु R, बराबर E, फिर से, उसी फॉर में एक्वेशन लाना, DQYQ करके, माइनस माइनस, देखो बच्चेग, कितना होगा, हाणा, DQY, DT, और, N2 क्या बच्चा, RCC, C से ले लिए तो, RCC, इक्वल टू अट, CE, माइनस Q, अभी इसको, DQ by, Q माइनस C, कर देते हैं, Q माइनस C, करने से क्या हुआ, मेरा बच्चा, यहाँ पर, माइनस RC है, और, DQ by, दे समच्चे है, तो, वह माइनस 1Y RC, इन्टु DT, खुद कलम कागज पकरिये, साथ-साथ करते चले जाएंगे, आपको आदा माराब से, अभी आईक्वेसन निकॉल चुका है, मेरा बच्चा, आभी इसको, इन्टेग्रेट करना है, है न, पहले के कैसस में, 0 से Q करते थे, यह करने, लेकिन यहाँ पर, पहले क्या था, है न, प्लस Q, कैपिटल Q चार्ज है, और बाद में चार्ज बदल कर, क्या हो गया है, स्मॉल क्यू, तो कैपिटल क्यू से, स्मॉल क्यू तक, इसको क्या करेंगे, इन्टेग्रेट करेंगे, और इसको टाइम, 0 से लेके, टी तक, तो टी टाइम पर हम लोग का, स्मॉल क्यू का वैलू क्या होगा, निकल जाएगा, तो क्या करोगे मरे बच्चा, ध्यान देना थोड़ा, इन्टेग्रेटिंग, इक्वेशन वन, देसमच, डितरमिन लिमिट, at T बाराबर 0, Q बाराबर, capital Q, and at T बाराबर T, Q बाराबर Q, that is, फिर से, इसको इंटेड किया जाए, DQ by Q minus C E, है ना, कितना है, बाराबर how much, 1 by RC, minus 1 by RC, into detail, 0 से कहां, तक T तक, और बच्चो क्या है, इसका value, capital Q से, small Q तक, अब देखें, कर लें आप लो, इसका integration फिर कितना, log E, log E, Q minus C E, जिस तरह उसको, हम लोग जेड मान कर ले सकते हैं, फटा-फट, Q minus C E, कहां से कहां तक, capital Q से, small Q, minus 1 by RC, और DT का integration T, और 0 से limit है मेरा बच्चा, तो यहां पर, इसका value डालो, तो log E, Q minus C E, तो रहेगा, Q के जगा Q, अब दूसरे में क्या होगा, log, small Q के जगा, capital Q मेरा बच्चा, Q minus C E, हो गया, अब बराबर कितना, minus 1 by RC, into T minus 0, T minus 0, T हो जाएगा, यह क्या होगा, log A minus log B का form में है, तो क्या, log A by B बोलोगे, तो क्या कर ले बच्चा, देख लो थोड़ा सा, इसको मैं देखाता हूं, बच्चा, यहीं पर देखा देखा, देखा देखा, complete आज का lecture किस पर है, तो इस तरह के इंटेग्रेशन पर, और देख लो, क्या है, क्या होगा, log A minus log B, बढ़र log A by B, तो log E, Q minus C E, by capital Q minus C E, पहले इनिशियली इतना चार्ज था, बाद में चार्ज Q हो, यही Q find out करना है, बढ़र how much E to the, sorry, minus T by R C, और फिर से वही भासा taking, anti log, क्या होगा मेरा बच्चा, Q minus C E by Q minus C E, और बढ़र E to the power minus T by R C, इसको S लेया जाए, तो Q minus C E equal to what? Q minus C, E to the power minus T by R C, मेरा बच्चा, कुछ बीसे समझाना नहीं है, जब किर्चप्स voltage log से लिखे, उसके बाद चार्ज वाले को एक साइट कर लिए, टाइम वाले को एक साइट, और लिमिट लगा देना इंटेग्रेशन दोनों तरफ से, तो क्या होगा? Q निकालना है? Q बारावर, Q E to the power minus T by R C, इसको multiplied कर दी, और फिर क्या? या minus C, और एक मिनट मेरा बच्चा, यहाँ पर Q minus C E था, यहाँ Q minus C E होगा, यहाँ से देखो Q minus C E उससाइड गया, यह इधर गया, तो यहाँ पर क्या होगा? Q minus C E, तो Q E to the power minus T R C, और फिर क्या? E, पाला C E, और minus C E, E to the power minus T R C, T by R C, चलिए, हो गया बच्चो, Q बारावर, Q E to the power minus T by R C, पाला C E into 1 E to the power minus T by R C, यही चार्ज का वहलू निकालना था, T के टर्म, है न, T time पर, तो केस यहाँ पर क्या है? पहले जो हम लोग फिरी पर पढ़े, वो अंचार्ज केपेसीटर का केस पर यहाँ तब चार्ज की बात किये, फुली चार्ज था तो वो अंचार्ज हो रहा था, यहाँ पर क्या है? चार्ज है और उसको क्या है? फिर बैटरी जो क्या और चार्ज को हम लोग क्या करने हैंगा? Q less than C का केस है, अब और भी चार्ज होगा? चार्ज होगा, तो इस तरह से बात करेंगे, तो आपल देखाता हूं मैं. In the given figure, condenser is initially uncharged. This is uncharged capacitor condenser. And switch S, कही switch देखा दिया है, बच्चो? हाना? Switch S is, क्या चीज? Closed at T बाराबर 0. पहले switch open था, अब switch को क्या किया गया है? Close कर दिया गया, T बाराबर 0. पर टाइम बरते जाएगा, इस पर का charge हम लोग को क्या करना है? Find करना है. Find charge on the plates of the condenser as function of time T. Clear? T बाराबर 0 पर कोई charge नहीं. अब चला देखो, अब इसको close कर दिये तो, figure में इस तरह problem इतना ही है. अब इसको close कर दिये. T time पर इस पर कितना charge? Q plus Q, plus Q और यहाँ क्या चीज? minus Q. और उस case में यहाँ पर current क्या है? I. और इससे current कितना मेरा बच्चा है? यहाँ से current I1 मान ले, तो यहाँ से current I minus I1 होगा. यह current का branch होगा. तो अब क्या है? अभी T time पर add time T. add time T. from KVL. यहाँ लूप 1 बना दे, और यहाँ लूप 2 बना दे. add time T from KVL for loop 1. ध्याँ देना मेरा बच्चा, क्या होगा? high से low, तो minus I R, फिर high से low, यहाँ लूप का direction है, और current का direction उदर ही है. तो क्या होगा? minus I minus I1, by catch is R, और फिर क्या? यहाँ बैटरी, यह minus से plus, low से high, तो plus I बोला जाएगा, बच्चों. तो E बराबर, टोटल का sum catch is 0, तो E बराबर क्या निकल कराया, बच्चा? IR चाहे, IR माइनस क्याचिज, एक मिनट, यहाँ पर यह multiplied होगा, I minus I1 into R, potential drop across the resistance, current into register, तो यहतना, तो I into क्याचिज? minus I R, फिर minus I R, अगर minus common ले लेते हैं, तो plus I R हो जाएगा, और यह क्या हो जाएगा, minus minus polus, तो minus क्याचिज? I1 into R, equal to what? E, E को इधर minus लेके, minus cancel कर दिये, साथ दोनों तरफ से, तो यहाँ निकॉल गया मेरा बच्चा, तो क्या निकॉलेगा? हम लोग को चाहिए क्या चीज? है ना, I का formula किसके term में आई हो? अच्छा, इसको यहाँ रोके, अफिर लूप किसके लिए मेरा बच्चा? for loop to, यहाँ पर, for loop to, from KVL, बच्चों, इस लूप के लिए बात करें, plus से minus, तो Q by C होता है, potential drop, तो minus Q by C, और इधर में current क्या है? इधर आ रहा है, और ले रहे हैं इधर, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, low से high बाला, तो plus I minus I1, by क्या चला? R equal, sorry, फिर से I into R, तो R बराबर क्या चला? 0, यहाँ से फिर, यहाँ फिर क्या है देखो बच्चों, I minus I1, into R बराबर what? Q by C, है न? हम लोग इसमें put कर सकते हैं, इसको, I minus I1, into क्या चीज, R को Q by C, बराबर Q by C, अब इस डोनों एक्वेशन से, बराबर क्या होगा, यह R by C, Q by R C, और यह I1 उदर गया, तो polis, I1 polis Q by R C, यह एक्वेशन नमबर 2, और इसको, I R, I R चला क्यतना? 2 by R, और माइनस कितना? I1 into R, बराबर हामच E, इक्वेशन नमबर 1, अब 1 और 2 में, I का भैलू हम लोग क्या कर दे, इसमें डाल दे, है ना? तो क्या होगा मेरा बच्चा, from equation 1 and 2, एक लाइन यहाले तर उधर ले चलते हैं मेरा बच्चा, from equation 1 and 2, घ्यान देना, 2, है ना? R, और I के जगा, I1 polis Q by R C, हो गया? और माइनस कितना? I1 into R, इक्वल टो वट? E, अब बिच्चो, I1 बराबर कितना है? तो DQ by DT, यहाँ पर जो current जा रहा है I1, तो यहाँ पर I1 का formula क्या होगा? तो DQ by DT, अब DQ by DT के term में लिए आए, और charge वाले को एक side करेंगे, 0 से Q तक integrate करेंगे, charge वाले को, time वाले को 0 से T, वही काम करना है, तो mathematics करना है थोड़ा सा आपको, तो यहाँ से अब देखो बच्चो, यहाँ substitution कर देना है, 1 और 2 से हम लोग कर दिये, अब यहाँ पर देख लिए, I1 के जगह DQ by DT, I1 के जगह DQ by DT, तो कर लो भाई, यहाँ से subtract हो के क्या निकलेगा? देखो, चलिए पहले एक बार थोड़ा सा और सिंप्लिफाइट करें, 2 I1 into R, पॉलस 2 Q by C, हैने RR गॉन, और माइनस I1 into R, इक्वल टू वट E, कितना होगा? यह I1 into R, पॉलस 2 Q by C, इक्वल टू वट E, सारा बच्चा, अब देख लेंगे अपना एक बार, यहां क्या होगा? I1 के जगा में रबच्चा, DQ by DT into R, अपॉलस क्या चिज, 2 Q by C, एक्वल टू E, ठेक है? तो यहां से इसको इधर ले आए, DQ by DT into R, एक्वल टू वट E, माइनस 2 Q by क्या चिज, C, इसको ले ले, LCM कर ले, तो C E minus 2 Q by क्या चिज, C, और यहां ध्यान दोगे फिर, DQ by C E minus 2 Q, है ना, इक्वल टू वट, 1 by R C, R into क्या चिज़, DT, यहां ध्यान दोगे, यहां इसको इधर ले आए, DQ by क्यतना, C E minus 2 Q, और आर इधर तो 1 by R C into DT हो गया बच्चो, अब इसको क्या करना है मेरा बच्चा, तुम लोग देखो, इसको DQ by 2 Q minus C E, और कितना, minus 1 by R C into DT, अब इसको equation number 3 कर दे, अब integrate कर देना है, कहां से कहां तह, 0 से Q, और 0 से T, मैं इसको कर देता हूं, लास्ट रिजल क्लिक देता हूं, इस तरह का 4-5 बार integration हो चुका है, जादे ही बार उसी को हम लोग को करना है, तो अब देर हम जगा बना ले फिर से, देखो बच्चो, इंटेगर इक्वेशन 3, बितमिल लिमित, बितमिल लिमित, अट T बार आबर 0, क्यो बाराबर 0, अट T बाराबर T, क्यो बाराबर क्यो मेरा बच्चा, that is, क्या होगा बच्चो, DQ by 2Q minus CE, फिर 0 से Q तक, और minus 1 by RC, और DT का इंटेगरेशन 0 से T तक मेरा बच्चा, क्या होगा इसका इंटेगरेशन मैं बोला था, इसको Z मान लो, फिर उसको तो 1 है न, 1 by 2 आता था उसमें, 1 by 2, और log E, 2Q minus CE, और कहां से कहां तक मेरा बच्चा, 0 से Q, और इधर में क्या हो गया, minus 1 by RC तो रहेगा ही, और DT का इंटेगरेशन T, तो T, और 0 से कहां तक T तक, log E, upper limit Q, तो केतना होगा मेरा बच्चा, 2Q minus CE, और minus फिर क्या, Q के जगा क्या चे 0, तो कितना होगा, log E, बेस में E, और minus CE, और यह 2 इधर चलाएगा, minus 2T by RC, यह हो, T बचेगा, तो T by RC, minus T by, तो 2 इधर से 2T by RC, मेरा बच्चा, ध्यान देना थोड़ा सा फिर, log E minus log B बराबर, log E by B, तो इसको क्या लिखोगे, log E, 2Q minus CE, upon क्या चेज, minus CE, equal to what, minus 2T by RC, taking anti-log, एक ही तरह की भाहसा, बार बार मैं बोलते आ रहा हूँ, पिछले लेक्चर में भी भी, लास्ट में यह इसी तरह RC circuit था, और भी भी तक, मैं RC circuit का ही बात कर रहा हूँ, तो क्या हो जाएगा बच्चों, taking anti-log, log गाएभ होगा, इदर exponential के पावर में यह लिखाएगा, तो क्या लिखेंगा, final result फिर से थोड़ा सा, उसको हम लोग क्या कर लें, मिठा ले थोड़ा, और यही पर कर देते हैं, अब आज का लेक्चर यही तक, RC circuit पर concentrate की, मैं बोला, देयान देना है, अगर इसकी बहान है, हम लोग थोड़ा सा mathematics वाली बात, basic mathematics को भी revise कर रहे हैं, और condensura resistance का combination भी जान रहे हैं, क्या होगा, कहां तक पहुँचे हम लोगे, टेकिंग anti-log, तो कितना बचेगा बच्चू, 2Q-CE, upon minus CE, equal to e to the power minus 2T by RC, मैं कर रहा हूँ लेकिन ये तो आपको अपने practice करना होगा, तो कलम का उजलीजी और बैट कर करते रहीं, आप मिलाते रहीं आपने, 2Q बढ़ाबर, CE, minus CE, e to the power minus 2T by RC, मेरा बच्चे, Q, CE common आएगा, CE by 2, of 1 e to the power minus 2T by RC, clear, यह तुम्हारा charge निकल गया, capacitor पर का T time पर, पहले 0 charge था, T बढ़ाबर 0 पर, और T time के बाद charge Q होगया, तो बढ़ाबर निकल गया, clear, मैं तुमसे अब इस lecture को last कर रहा हूँ, अगर classroom रहा कर लाया, मेरे साथ रहते हैं, आप तुम्हें आप फटा-फट पूशता, RC का dimension बता हो, तो RC किस के बाराबर, time के बाराबर मैं बोला, तो RC का dimension सिधे T लिखा जाएगा, clear, उसी तरह से सारा काम करते चले जाएंगे, E inverse का value मैं बोला, E का power minus 1, E को exponential और Euler's number से जानते हो, E का power minus 1, का differentiation तो A E to the power AX बोलते हैं, integration E to the power AX का, into DX का integration, तो E to the power AX by A, इस तरह के integration का बार-बार यूज़ की हैं, log A minus log B बराबर, तो log A by B बोले हैं, taking anti-log लेने से क्या होगा, जिधर log होगा, log gaib होगा, दूसरे तरफ का जो term quantity था हुओ, exponential के power में चला जाएगा, तो इस तरह का चीज़ को आपको बार-बार repeat करते रहना है, मेरा बच्चों, हाना, तो याज हम आपको RC circuit की बात सिखाए, अब अगला lecture और क्या होगा, important होगा, capacitor का ही part होगा, dielectric की बात करेंगे पहले, ठीक है, तो capacitor की capacity देखेंगे, with compound dielectric, तो और सारा केसे सब धेर सारा, dielectric दो तरह का बताएंगे, polar, non-polar, पहले तो substance का classification जानते हो बच्चों, हाना, conductor, insulator और semiconductor बोलते हैं, तो insulator को ही हम लोग क्या बोलेंगे, dielectric बोलेंगे, dielectric को दो तरह से दो बाराइटिक पार्ट में बाटा जाएगा, polar और, non-polar, dipole moment की बात करोगे, dielectric का behavior जानोगे, external electric field में डालने पर क्या होगा, dielectric में क्या change होता है, clear, तो इन सारे बातों को हम लोग अगले lecture में लेकर आएंगे, ठीक है, तो आज का lecture यहीं तक मेरा बच्चा, मैं बार-बार यहीं बोलता हूँ, मैं इसी उमीद के साथ lecture दे जा रहा हूँ, कि आप पिछले lecture सब को complete करेंगे, ऐसा नहीं कि यह lecture देखे, पिछला चार lecture छोड़ दिये, दो lecture छोड़ दिये, नहीं, उस sequence में ही पढ़ेंगे, यह मैं दे दिया छटा lecture तो उससे क्या है, आप पिछला पहले complete करते चले जाएंगे तब, time लगेगा, कोई बात नहीं, घबराने की बात नहीं है, sequence में पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा, और उपर उपर नहीं, क्लास्रूम की तरह कॉपी कागज ले लेना है, और वीडियो की साहिता से समझेगा, कि सर पढ़ा रहा हैं सामने में, नोट करते चलिएगा, के बली वही होगा कि आप हमसे जाए, उस समय इंस्टेंटली हमसे नहीं कुछ क्या कर रहा है, पार बहें, इंट्रेक्ट कर पाएंगे, लेकिन कुई दिक्कत होगा, तो आप बाद में इंट्रेक्शन मेरे से कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, समझ गया ना, तो आज का लेक्चर यहीं तक मेरे बच्चों, घर पर राकर पढ़ाई करेंगे, जम कर, खिलेर, तो आप थे कर वच्चों, ओके.